जबु कश्मीर के अनंतनाग में लगाता चोथे दिन इंकाउंटर जारी है। पाकिस्तान के आतंकी बिल में छिपे बैठे हैं। सेना ने ड्रोन के जरी आतंकवादियों के हाइड आउट पर बम गिराए। सेना के इस एक्शन का डर सीमा पार साफ नसर आ रहा है। पाकिस्तानी आर्मी के नए नए लांच पैड्स पर जो आतंकवादी खड़े हैं उनको उड़ाने का ओर्डर आ चुका है। और सिर्फ नए आतंकवादी नहीं मारे जाएंगे। इस बार वो पुराने आका भी निप्टाए जा सकते हैं जो 40 साल से पाकिस्तान में जाकर छिपे बैठे हैं। पांच जवानों की शहादत का बदला कम से कम 50 आतंकवादियों को मार कर ही पूरा होगा। यह अटाक कैसे होगा? अगली सर्जिकल स्ट्राइक कैसे होगी? देखते हैं हमारे इस रुपोर्ट में। यहाँ पर काउंटर फायर शुरू हो गया है जो ढोग है गुफा है उसके उपर फायर करते हुए जो पूरा जो गुफा है उसको दोस्त करते हुए भारते सेना के जवान हैं स्पेशल फोर्स के कमांडों से हैं और यहाँ पर आप देखें तो इसको पूरा रिकॉर्ड किय यह दमाके की दूसरी तस्वीर पीर पंजाल की पहाड़ियां हिलने लगी है गोले आतंकवादियों के छिपने बाली जगा पर ही गिरे हैं कि ये गोले अभी और गिरिंग ऐलोसी के उस पार आतंकवादियों के उनके आकाउँ के दिल डोलेंग ही क्योंकि ये सर्फ ट्रेलर बदला अभी बाकी है और धमाके तेज शुरू हो चुके हैं हिंदुस्तान की टॉप लीडर्शिप कौन सा फैसला ले चुकी है? कौन सा ओडर दे चुकी है? क्या पीओके में एक और सर्जिकल स्ट्राइक होने वाली है? क्या पहला हमला पीर पंजाल की पहाड़ियों पर होगा? इस बार जमीन से नहीं? क्या इस बार ड्रोन से आतंकियों के अड़ों पर टार्गेटिट अटेक होगा? आखिर ऐसा क्या है पीर पंजाल की पहाड़ियों में? क्या आतंक की आसानी से उसे अपना बेस बना लेते हैं? जंगल में? पहाड़ी में कहां छिपकर हमला करते हैं? आज अभी इस वक्त पीर पंजाल की पहाड़ियों में कितने आतंकी चुपे हैं? कहां कहां चुपे बैठे हैं? ये जानने के लिए सबसे पहले आपको पीर पंजाल का टेरिन समझना होगा पीर पंजाल परवतमाला पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर से लेकर भारत के जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश तक फैली हुई है पीर पंजाल की पहाड़ियों में एक तरफ जम्मू रीजन है जबकि दूसरी तरफ कश्मीर घाती है पीर पंजाल की पहाडियां पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के नीलम वैली तक जाती है घुस पैट ये आतंकी पियोके की उसी नीलम वैली से होते हुए पीर पंजाल की पहाडियों से गुजरते हुए एलोसी के इस पार आते हैं और हमले करते हैं पीर पंजाल परवत माला की जो भागौलिक इस्तिती है या कहें उसकी जैसी बनावट है वो अफगानिस्तान के पहालों की तरह ही है और इसलिए ये आतंकवादियों के छिपने की सबसे पसंदीदा जगा है पीर पंजाल के जंगलों का इलाका भी आपस में जढ़ा हुआ है जिससे आतंकवादियों को बड़ी मदद मिलती है इसका टेरिन ऐसा है कि आतंकी हमला करने के बाद आतंकी आसानी से या तो जंगलों में छिप जाते है या गुफाओं को अपना अड़ा बना लेते हैं यानि वो एक जगह से हमला करने के बाद दूसरी जगह जाकर भी छिप सकते हैं जिससे उन्हें ट्रैक करना मुश्किल हो जाता है पीर पंजाल की पहाड़ियों में छिपकर आतंकी कैसे सुरक्षा बलों को निशाना बनाते हैं उसे आप इन चार तस्वीरों को देख कर समझ सकते हैं कुछ महीने पहले अपलोड हुए ये सारे वीडियो खुद पाकिस्तानी आतंकवादियों ने अपने फोन से बनाए हैं जिसे पाकिस्तान ने सोशल मीडिया पर वाइरल कराए हैं अननतनाग में भी बिल्कुल यही हुआ है सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के बाद दो से तीन आतंकवादी इसी पीर पंजाल के पहाणों पर बनी गुफाओं में जाकर छुप गए जिसे इंडियन आर्म्न फोर्सेस ने टार्गेट करके तबहा कर दिया और ड्रोन के जिरिये की अब तीसरे दिन जो है वो टार्गेट सेट किया जा रहा है जिसके बाद यहां पर लॉंचर्स दागे जा रहे हैं गरनेट पैंके जा रहे हैं लगातार फारिंग की आवाद जो है आपको यहां पर सुनाई देगी यह तस्वीर आप एक सकते हैं य वही एरिया है जहां पर दो दिन पहले सुरक्षा बलू और मिलिटेंटों के बीच में एक जबरदस्त मुदबेड हुई थी और उस मुदबेड के दौरान सुरक्षा बलू को काफी नुकसान उठाना पड़ा था और यह माना जा रहा है कि लशकर इतौइबा के नस्त किया जा रहा है लेकिन जो यह सुपार्ट आप मेरे सामने देख रहे हैं माना जा रहा है कि मिलिटेंट जो है यहां से ज़्यादा दूर बागने में कामियाब नहीं हुए है क्योंकि जो कल और आज सुबा में बलास्ट किया गे थे उसके बाद सुरक्षा बलू को य ता यकीन है कि मिलिटेंट जो है वो इसी जगा पर इसी सुपोर्ट पर जो है छुपे हुए है इस वक्त इंडियन आर्मी का एक्शन पीर पंजाल की उस लोकेशन पर चल रहा है जो भारत की तरफ है हेलिकॉप्टर्स गष्ट लगा रहे हैं ड्रोन से पीर पंजाल की हर गुफा में छिपे आतंकी को ट्रेक किया जा रहा है पाकिस्तान से आए आतंकी बड़ी संख्या में इन ही कुफाओं में दुबक कर बैठे है लेकिन असली धमाका तो एलोसी के उस पार यारी पाकिस्त पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर में होगा पीर पंजाल माउंटन रेंज को गूगल अर्थ से समझे ये रहा अनंतनाग जहां आतंकीयों ने हमला किया और ये रहा पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर का रावला कूट जहां से होते हुए आतंकी पीर पंजाल के जंगल और पहाडों में दाखिल हुए और हमला किया पाकिस्तान ने पुलवामा की ही तरहा अनंतनाग में भी लक्षमन रेखा पार की है और इस बार भी उसे करारा जवाब मिलेगा हिंदुस्तान की टॉप लीडर्शिप चुप नहीं बैठेगी एक बार फिर घर में घुशकर मारेगी यह हमारा सिदांत है हम घर में गुश के मारेंगे घर में गुश के मारेंगे घर में गुश के मारेंगे आतंक और हिंसा फैदाने वाली फैक्तरी जहां भी होगी इस चौकीदार के निशाने पर है भारत को जहां से भी खत्रा होगा हम घर में गुश करके मारेंगे सवाल है कि भारत का अगला स्ट्राइक कब और कैसे होगा? बाला कोट में एर स्ट्राइक हुई थी क्या इस बार रावला कोट में ड्रोन स्ट्राइक होगा? अगर हां तो क्या ड्रोन स्ट्राइक के बार तस्वीर बिलकुल ऐसी दिखाई देगी? झाल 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 लॉंग रिंज मिसाइलों से हमले की शमता से लैस हेरोन ड्रोन को इंडियन आर्म्ड फोर्सेस ने इसलिए एक्वार किया है ताकि हिंदुस्तान की सीमा में बैठे बैठे पाकिस्तान के सारे टॉप टेरिस्ट को ठिकाने लगा दिया जाए जैश के मसूद अजहर की लास नोन लोकेशन अफगानिस्तान बताई गई थी हिजबुल का सैयद सलाओ दीन आखरी बार पाकिस्तानी सेना के हैटकौाटर वाले लोकेशन यानी दावल पिंडी में पाया गया था लशकर तयवा के हाफिस साईद की लोकेशन लाहौर बताई जाए जाए है अनंतनाग टेरर अटेक के बाद ये तीनों ही हिंदुस्तान के टागेट पर है तो क्या हेरोन ड्रोन से इन तीनों को एलिमिनेट करने का प्लॉट अल्रेटी एक्टिव हो चुका है ऐसे हमले बता कर नहीं किये जाएंगे ये एक सप्राइज अटेक होगा दिन भी हम चुनेंगे वक्त भी हमारा होगा और निशाना भी सटीक लगेगा देखें पाकिस्तान तो आर्मी तो ये करती रहेगी और ये इनका काम है कश्मीर में जो तब्दीली आई है उसे सबसे ये इसको आप एक आईसोलेटेर अटेक कहेंगे लेकिन बहराल अटेक बहुत बड़ा है और ये है के रिटेलियेशन अब फूल होना चाहिए जहां भारत को पता है के पाकिस्तान में कहां कहां ये ट्रेनिंग कैम्प हैं जहां पर ये टेररिस्ट तयार किये जाते हैं जैसे बाला कुट ऐसे अब एक प्रियम्टिव स्ट्राइक बनती है भारत की और ये है के पाकिस्तान को एक देखें जरूरी है कुछ ना कुछ तो इसको करना होगा। पीर पंजाल में छिपे बैठे आतंकी भी ऐसे ही चुने काय रास्तू से होते हुए भारत में दाखिल हुए और उन्हें लोकल सपोर्ट देने बाला था लशकर का आतंकी उजेर खार। पीर पंजाल की पहाड़ियों पर ऐसे पचासों उजेर खान मौजूद हैं जिन्हें भारत पर हमने का टास्त मिला है। इन सारे आतंकीों के मुवमेंट को ट्रेक करने पर एक बिलकुल अलग पैटर्न दिखाई दे रहा है। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगे डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर। करते हैं आतंकी एन स्टोर पर।